आप देख रहे हैं विनायक न्यूज़ मध्य प्रदेश। कुछ भीगे पल आशुतोष राणा जी के साथ। बात उस समय की है जब मुझे पहला फिल्म फेयर अवार्ड मिला था और मैं पहली बार अपने नगर गाडरवारा पहुँचा। मुझे स्टेशन पर रिसीव करने के लिए मेरे इष्ट मित्रों के साथ मेरे सबसे बड़े भाई आदरणीय दादा भैया भी पहुँचे। अपने जीवन में मुझे विभिन्न दलों के बड़े बड़े प्रसिद्ध राजनेताओं, साहित्यकारों, कलाकारों से लेकर प्रसिद्ध प्रवचनकारों, समाज विज्ञानियों को बहुत करीब से सुनने का अवसर मिला है। किंतु पूरी ज़िम्मेदारी से आज यह बात कह सकता हूँ कि आदरणीय दादा भैया श्रेष्ठतम और टोरस में से एक थे। वे चलते फिरते ग्रंथ थे। उनके पास बैठकर मन की ग्रंथियाँ सहज ही खुल जाया करती थी। दादा भैया मुझसे इक्कीस साल बड़े थे। व्यवहार नीति और लोकाचार का निर्वाह करने में निशाणत। स्टेशन से बाहर निकलते ही ओपन जीप में मेरे सामने लगा दी गई और मुझसे कहा गया कि मैं अगली सीट पर बैठ जाऊँ। मैं बैठने लगा। मैंने देखा, दादा भैया फुर्ती से जीप के पिछले हिस्से में साइड सीट पर बैठने लगे। आदरणीय दादा भैया सिर्फ़ मेरे बड़े भैया ही नहीं थे, वे नर्मदा अंचल के बहुत ख्याति नाम और सम्मान्य व्यक्ति थे। उनके पिछले वाली साइड में लगी हुई सीट पर बैठता देख मैं तुरंत जीप से उतरकर खड़ा हो गया और दादा भैया से कहा, दादा आप आगे बैठिए, मैं पिछले सीट पर जाता हूँ। दादा बोले, नहीं राणा जी, तुम सिर्फ़ मेरे छोटे भाई नहीं हो, अब तुम एक ख्याति नाम व्यक्तित्व हो। यदि तुम्हारा परिवार ही इस उपलब्धि के बाद तुम्हें पीछे बैठा लेगा तो ये संसार पल भर में तुम्हें अति सामान्य मानते हुए तुम्हारी उपलब्धि को नागण्य बना देगा। तुम्हें पीछे बैठकर हम आज तो बड़े हो जाएँगे, लेकिन आने वाले कल में तुम छोटा करने के कारण हम बहुत छोटे हो जाएँगे। छोटे भाई अपने हाथ से अपनी ही गौरव को कभी धूमिल नहीं करना चाहिए, इसलिए तुम आगे बैठो। मैंने कहा, दादा आपकी बात आदर और स्मरण रखने योग्य है, किंतु यदि आप जीप की पिछली सीट पर बैठे तो यही संसार मुझे अहंकारी अशिष्ट मानते हुए पल भर में मेरे सृजन का विसर्जन कर देगा। समाज सब कुछ बर्दाश्त कर लेता है, किंतु वह अशिष्ट और अहंकार को बर्दाश्त नहीं करता। यही लोग दबे हुए स्वर में कहेंगे कि देखो, राणा जी का अहंकार एक अवार्ड क्या मिल गया, सारे शिष्टाचार भूल गए। आप ही तो हमसे कहा करते थे कि कितने बड़े ही तुर्रम खान क्यों ना हो जाओ, लेकिन अपनों से बड़ों को देखकर उठना और झुकना सीखो।
मेरे तर्क को सुनकर दादा बहुत स्नेह से मुस्कुराने लगे। उन्हें मुस्कुराता देख मैंने सुझाव दिया, ऐसा करते हैं दादा, आप आगे बैठें और मैं जीप ड्राइव करता हूँ। इससे हम दोनों के उद्देश्य की पूर्ति हो जाएगी। आपका आदर बना रहेगा और मेरी शिष्टता। आदरणीय दादा भैया शिष्टता, सरलता के महत्व को जानते थे। वे कहते थे कि सफलता प्राप्त करना सरल है, किंतु इसे पहचानना बहुत कठिन होता है। इसलिए वे मेरे सामने ऐसी स्थितियों का निर्माण करते थे, जिससे मैं उनके प्रति आदर और प्रेम के कारण सरल होने का अभ्यास करता रहूँ। आज दादा भैया का जन्मदिन है। वे अब इस संसार में नहीं है, किंतु जब तक वे इस संसार में रहे, उन्होंने सार्वजनिक रूप से जीवन भर मुझे छोटे भाई का स्नेह तो दिया ही, किंतु मेरी सामाजिक प्रतिष्ठा के अनुरूप वे एक प्रोटोकॉल मेंटेन करते थे और चूँकि मैं सबसे छोटा था तो उनके द्वारा प्रोटोकॉल मेंटेन किए जाने से उनके कद और पद की हानि ना हो, इसलिए बिना भूले सरल से सरलतम व्यवहार करने का अभ्यास करता। अब सोचता हूँ तो लगता है कि दादा भैया चाहते थे कि मैं कालांतर में एक सरल व्यक्ति के रूप में जाना जाऊँ, किंतु इतने अभ्यास के बाद भी आज कभी कभी मुझे लगता है कि सरल होना ही नहीं, सरलता को समझना भी एक अत्यंत जटिल प्रक्रिया है। पुण्य स्मरण सहित हृदय से आपका धन्यवाद दादा। आपका जीवट, आपकी विचारशीलता, आपसे मिला व्यवहारिक ज्ञान मुझे मेरे जीवन की प्रतिकूलता को अनुकूलता में बदलने का साहस ही नहीं, क्षमता भी देता है। आपका प्रिय आशुतोष राणा। कुछ भीगे पल आशुतोष राणा जी के साथ।